दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि मगरमच कितना ताकतवर और जानलेवा होता है जिनने से फाइट में जीत पाना लगभग नामुम्किन होता है हालांकी कुछ ऐसे भी जानवर है जो इनको आसानी से हरा सकते हैं हिप पोस आपको तो पता ही होगा कि मगरमच पानी के जानवरों में सबसे खतरनाक जानवर है क्योंकि ये अपने सिकार को पानी में ले जाकर उसे कमजोर कर देते हैं जिसे वो उसका सामना नहीं कर पाता हालांकि अगर मगरमच के सामने हिपो होते हैं बात कुछ और होती है क्योंकि ये ताकतवर हिपो इतने ज़्यादा अग्रेसिव होते है कि पानी में जाने के बाद भी मगरमच को पानी से बाहर ले आते हैं इसलिए अगर मगरमच हमेशा हिपोस के बच्चों का अपना सिकार बनाता है पोलर बियर्स वेसे तो आज तक कभी किसी भी मगरमच से लड़ते हुए नहीं देखा गया लेकिन एक्सपर्ट का मानना है कि एक मेल पोलर बियर आराम से किसी भी जाइंट मगरमच का सिकार कर सकता है और जिसमें उसकी मदद उस भालू के नुकिले नाकून और उसके मजबूत दात करते हैं जो उसे पानी के अंदर भी अपने सिकार को पकड़ कर बाल लाने में मदद करते हैं पाइथोन सापों की सबसे बड़ी प्रजाती माना जाने वाला यह साप असल में अपने सिकार को बिना चबाय निगल जाने के लिए जाना जाता है फिर चाहे उसका सिकार कोई जानवर हो या फिर कोई इंसान जो अपने सिकार को निगलने से पेले उसे अपने सरीर की मदद से जगड कर उसके सांसों को रोग देता है और बाद में उसे निगल जाता है बताया जाता है कि ओस्टेलियन पाइथन ज्यादा तर अपना पसंदिदा सिकार मगर मचो को बनाते है लोयन जंगल का राजा कहे जाने वाले सेहर को असल में मगर मचो से तब लड़ते हुए देखा गया जब वो पानी पिने के लिए ताल आपके नजदिक जाते हैं लेकिन अक्सर उनकी लड़ाई की सुरुवात मगर मचो की दुआराई की जाती है जिसमें अगर मगर मच उस सेहर को अपने साथ पानी के अंदर ले जाता है तो उस मगर मच की जीत पक्की हो जाती है लेकिन उस सेहर को असानी से पकड़ पाना उसके लिए काफी मुश्किल होता है वही अगर वो सेहर उस मगरमच को अच्छे से अपने जबडों में पकड़ लेता है तो उस मगरमच का सेहर के हाथों मरना पक्का है काफी सांस अभाव वाले हाती असल में जंगल में रहने वाले किसी दूसरे जानवर पर हमला नहीं करते जब तक कि उन्हें छेडा ना जाए बावजूद इसके मगरमच अकसार अपनी जान को जोखिम में डाल कर इनकी सूंड पर हमला कर देते हैं जिनसे हाथी को मामूली चोट का सामना करना पड़ता है लेकिन एक मगरमच के लिए वो हमला कहीं बार उसकी जान भी ले लेता है दोस्तों मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी मेनत लगी पर आपको इसे लाइक करने में सिर्फ एक सेकिल लगेगा इसलिए वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पर क्लिक किजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्ली सब्सक्राइब करना मत बूलना